Question number six, sixth question है हमारा nine A square B square minus twenty five. इसको हमें factorise करना है। तो देखो ये जो नंबर लिखा है ना, इसको मैं स्क्वायर में लिखता हूँ, मतलब इस ब्रैकेट में ऐसा नंबर लिखना है कि इसको मैं स्क्वायर करूं तो ये आ जाए। कैसे होगा? देखो ये नाइन लिखा है ना, ये थ्री का स्क्वायर है, मतलब थ्री का स्क्वायर करोगे तो नाइन आएगा। और ये ए स्क्वायर है ना, तो ए लिखो यहाँ, ए का स्क्वायर करोगे ये आएगा, और इसी तरीके से बी लिखोगे। मतलब ये है कि थ्री ए बी का स्क्वायर करोगे ना तो ये पूरा का पूरा यहाँ से यहाँ तक आ जाएगा। फिर क्या है माइनस, और ट्वेंटी फाइव किसका स्क्वायर होता है, फाइव का। हम फॉर्मूला यूज करने वाले हैं A square minus B square. क्या होता है ये, एक बार दोनों को प्लस करो और एक बार दोनों को माइनस करो। मतलब क्या है कि अगर आप इसको factorise करेंगे तो आपका आंसर ये आएगा। तो इसी तरीके से देखो ये, ये बिल्कुल इसी जैसा है। तो कैसे करोगे आप factorise? Factorise ऐसे करोगे, एक बार ब्रैकेट में जो चीज़ें हैं ना उनको प्लस करो, तो थ्री ए बी में प्लस करो कितना, फाइव, जो ब्रैकेट के अंदर है, ठीक है। और एक बार इन दोनों को क्या करो आप, माइनस करो, और ये हमारा factorise हो गया। यही हमारा क्या है आंसर, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।